Hello guys, welcome back to Veduauraa smart learning और मैं सूरज कुमार आपका फिर से welcome करता हूं। और आप कैसे हैं फ्रेंड्स? होप सो अच्छे होंगे। तो चलिए इसी अच्छी बातों के साथ मैं आज की क्लास आपकी शुरू करता हूं। क्लास शुरू होने से पहले फ्रेंड्स मैं ये बता दूं कि मैंने आपको पिछले क्लासेज में पत्र लिखना सिखाया था। वो भी पत्र कैसा था फ्रेंड्स? औपचारिक पत्र था। औपचारिक पत्र में मैंने ये बताया था कि प्रिंसिपल के पास या किसी भी ऑफिसर के पास आप पत्र कैसे लिखते हो, उससे रिलेटेड मैंने आपको क्वेश्चंस भी दिया था। वो क्वेश्चन मैं उम्मीद करता हूं कि आपने बनाया होगा। यदि आपने नहीं बनाया तो प्लीज़ फ्रेंड्स मैंने पीछे पिछले वीडियोज में जाकर उस क्वेश्चंस को बनाकर देखो, वो बनेगा। मैंने सारा कुछ कवर किया कि कैसे कोई पत्र लिखा जाता है। फिर भी यदि आदि यदि आपको दिक्कत हो रही है ना तो आप मुझसे पूछो, यूट्यूब पे कमेंट्स करो कि सर इस क्वेश्चन में मुझे इस टॉपिक में दिक्कत हो रही है, आप प्लीज़ मुझे एक हिंट दे दो या फिर लिख कर ही बता दो, मैं बता दूंगा। पहले लेकिन प्रैक्टिस आप खुद करोगे फ्रेंड्स, ठीक है। आगे मैं बढ़ूं तो मैंने ये बताया था कि कैसे लिखा जाता है, अच्छे से बताया था फ्रेंड्स। मेरे पिछले वीडियोज को प्लीज़ देखो पहले जाके, ओके। उसके बाद मैं आज बात करूं अनौपचारिक पत्र की फ्रेंड्स। तो अनौपचारिक पत्र में पहले ये बात समझो कि अनौपचारिक पत्र हम लिखते किसके पास हैं, तो अपने सगे संबंधियों के पास इस पत्र को लिखा जाता है, जिसमें आपके मित्र होते हैं, आपके भाई बहन होते हैं, आपके माता पिता होते हैं, आपसे बड़े या छोटे जो भी होते हैं, जो आपसे संबंधित हैं, आपके रिलेटिव्स हैं वो, ठीक है। बात करूं सबसे पहले तो पत्र, ये अनौपचारिक पत्र कितने प्रकार के होते हैं फ्रेंड्स? तो अनौपचारिक पत्र आपका बधाई पत्र होगा, शुभकामना पत्र होगा, निमंत्रण पत्र होगा, विशेष अवसर पर लिखा गया पत्र होगा, सांत्वना पत्र होगा, किसी प्रकार की जानकारी देने के लिए लिखा गया पत्र होगा, या फिर कोई सलाह आदि देने के लिए लिखा गया पत्र होगा फ्रेंड्स, ठीक है। ये सात टाइप का। उसके बाद उसके बाद फ्रेंड्स जब हम लिखते समय क्या-क्या बात आपको ध्यान देनी होती है, लिखते समय जो जो बात आपको ध्यान देना होता है फ्रेंड्स वो चीज। तो सबसे पहले जो भी आप लेटर लिख रहे हो वो कैसा होगा, वो आपका सरल और स्पष्ट तरीके का होगा, उसमें ज्यादा कॉम्प्लेक्स वर्ड आपको यूज नहीं करना है। दूसरी चीज, जो भी आप लिख रहे हो उसमें आपकी योग्यता, पद आदि का ध्यान रखा जाना चाहिए। पत्र में जो भी बात आप लिख रहे हो वो संक्षिप्त होना चाहिए। पत्र का आरंभ और अंत जो भी होगा वो अट्रैक्टिव होगा, प्रभावशाली होना चाहिए। भाषा और वर्तनी शुद्ध तथा लेख स्वच्छ होना चाहिए, ठीक है। एरर पे ध्यान देना जरूरी है कि आप कहीं हरसई दीर्घई हरसऊ दीर्घऊ कार में दिक्कत तो नहीं हो रहा है आपको। यदि दिक्कत होगा फ्रेंड्स तो प्लीज वो नंबर कट जाएगा आपका, इसलिए ये सब ये सब बात भी ध्यान देने लायक है, ठीक है। उसके बाद पत्र प्रेषक व प्रापक वाले का पता साफ व स्पष्ट लिखना हो, लिखा होना चाहिए। जो भी आप लेटर में पता दे रहे हो अपना या फिर जिसके पास लेटर जाएगा उसका, क्या करोगे, उस चीज को अच्छे से सुंदर वर्ड्स में लिखोगे, सुंदर सुंदर अच्छे साफ स्वच्छ वर्ड्स में लिखोगे। क्यों? क्योंकि पोस्टमैन जब वो एड्रेस को देखेगा तभी तो उस चीज को पहुंचाएगा जहां आप उसको देना चाह रहे हो। तो ठीक है, तो ये बात भी ध्यान देनी है। उसके बाद परीक्षा भवन से पत्र लिखते समय अपने नाम के स्थान पर जो भी है लिखोगे। मतलब क्या समझो फ्रेंड्स, जो भी आप लेटर लिख रहे हो, जहां से आप लिख रहे हो वो चीज मेंशन करोगे। नेक्स्ट, पता और दिनांक लिखने के बाद एक पंक्ति छोड़कर आगे लिखना है, फिर उसके बाद काट छाट नहीं होना चाहिए उस लेटर में। ये सारी बातें आपको ध्यान देनी होगी जब आप अनौपचारिक पत्र को लिख रहे हो तब। अगली चीज यदि मैं अनौपचारिक पत्र में बताऊं, अनौपचारिक में यदि अगली चीज मैं बताऊं तो क्या बताऊंगा कि देखो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले प्रारूप कैसा होगा उस अनौपचारिक पत्र का, तो सबसे पहले आपको उसमें क्या करना है, पता मेंशन करना है कि पता क्या है। आप जो पत्र लिख रहे हो, जहां से भी लिख रहे हो, उसके बारे में मेंशन करोगे। दूसरी चीज दिनांक, उसका किस तारीख को आप लिख रहे हो वो चीज मेंशन करोगे। फिर आपका संबोधन, यदि क्या जिसके पास पत्र लिख रहे हो उनका संबंध आपसे कैसा है, ठीक है, आदरणीय, पूजनीय या जो भी बोलो, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यदि बड़े हैं तो पूजनीय, आदरणीय, यदि छोटे हैं तो प्रिय, प्रियवर, ये चीज मेंशन करोगे। उसके बाद अभिवादन में, अभिवादन में क्या है, जो भी आपका संबंध है उनके साथ, उसके बाद क्या करना अभिवादन। जैसे बड़े लोग हैं, बड़े लोग हैं तो सादर प्रणाम, अभिवादन या फिर चरण स्पर्श, नमस्ते, नमस्कार, ये सारी चीज यूज करोगे। छोटे हैं तो मधुर प्यार, शुभाशीष, ये सारी चीजें। मुख्य विषय तीन तरीके से, तीन तरीके के होते हैं फ्रेंड्स, तीन अनुच्छेद में इसको बांट सकते हो। जैसे औपचारिक को मैंने दो तरीके से बांटा था, अनौपचारिक को आप तीन तरीके से बांटते हो। पहला कुशल मंगल। कुशल मंगल मतलब कि आप खुद कुशलता के बारे में, अपनी कुशलता के बारे में बताओगे जिनके पास लेटर लिख रहे हो, और उनकी कुशलता के बारे में आप जानोगे, ठीक है। उसके बाद दूसरे अनुच्छेद में क्या बोला जाता है कि जो भी आपका है कि आशा करता हूं कि आप कुशल से होंगे। उसके बाद दूसरे अनुच्छेद में जिस कारण पत्र लिखा गया उसका उल्लेख करोगे कि आपने जो पत्र लिखा है फ्रेंड्स वो किस लिए लिखा है, किस पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है, लिखा है, पत्र लिखने का खास कारण क्या है, वो चीज मेंशन करोगे। तीसरे अनुच्छेद में फ्रेंड्स जो कुछ वाक्य अपने परिवार व संबंधियों की कुशलता के लिए लिखने चाहिए, जैसे कि मेरी तरफ से बड़ों को प्रणाम और छोटों को आशीर्वाद। जिसके पास आप पत्र लिख रहे हो फ्रेंड्स, जिस भी रिलेटिव्स के पास लिख रहे हो, उनके परिवार में लोग कैसे हैं उनकी जानकारी तथा क्या होना चाहिए कि उनमें जो बड़े हैं उनको प्रणाम, छोटे को आशीर्वाद, ये सारी चीज उसमें मेंशन होनी चाहिए। उसके बाद मैं बात करूं समाप्ति में, तो उसमें आपका लास्ट में क्या, इस साइड में मतलब बाएं साइड में आप क्या लिखोगे, आपका पुत्र या आपकी पुत्री या आपका मित्र या तुम्हारा मित्र, जो भी है फ्रेंड्स वो लास्ट में आप मेंशन करोगे इस चीज को। ठीक है फ्रेंड्स। यदि फ्रेंड्स आगे बढ़ूं तो प्रशस्ति कैसा होगा। प्रशस्ति मतलब हुआ कि आरंभ में लिखे जाने वाले आदरपूर्वक शब्द कैसे होंगे, क्योंकि आप क्या लिख रहे हो, इन मतलब अनौपचारिक पत्र लिख रहे हो ना, तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि अपने से बड़े यदि हैं तो उनको क्या करना है, कैसे लिखना है। तो प्रशस्ति यानी कि आप स्टार्ट कैसे करोगे, आदरणीय पिताजी, आदरणीय दादाजी, पूजनीय या आदरणीय का ज़्यादा यूज किया जाता है फ्रेंड्स इन दोनों को। उसके बाद अभिवादन की बात करूं, अभिवादन में आपका जैसे सादर प्रणाम, सादर चरण स्पर्श, सादर नमस्कार, जब बड़े होंगे तब। समाप्ति की यदि बात करूं तो आपका प्यारा पुत्र, आपका बेटा, आपका पोता, नाती, यदि लड़की है तो ये नाती, पोती, बेटी जो भी है, बेटा है तो क्या बेटा, लड़का है तो बेटा, पोता, भतीजा, जो भी ये चीज़ यूज करोगे आप। ये बड़ों के लिए, बड़ों को आप पत्र लिख रहे हो तो ये सारी चीज़ें आपकी होनी जरूरी है। छोटे को यदि आप लिख रहे हो, जैसे आपका मित्र है, आपका भाई छोटा है, कोई भी है, तो प्रशस्ति में क्या प्रिय लिखोगे, चिरंजीव लिखोगे, प्यारे लिखोगे, प्रिय लिखोगे, ठीक है, जिसमें प्रिय और प्रिय मित्र दोनों होना चाहिए। या अनुज है, छोटा भाई है तो अनुज, बड़ा भाई है तो अग्रज, जो भी आप मेंशन कर सकते हो। अभिवादन में, अभिवादन में आप क्या लिखोगे, जैसे वहां सादर प्रणाम लिखते हो तो यहाँ क्या लिखोगे, सदा खुश रहो, सुखी रहो, आशीर्वाद देना है आपको, ये सारे छोटों के लिए। समाप्ति जब लिखोगे तो तुम्हारा, तुम्हारा मित्र, तुम्हारा हितैषी, तुम्हारा शुभचिंतक, तुम्हारा भाई, ठीक है, ये सारी चीजें मेंशन होगी इसमें। आगे यदि इतनी सारी चीजें क्लियर हुई फ्रेंड्स, आगे यदि मैं बढ़ूं तो आपको क्या करना है, देखो एक मैं लेटर एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूं फ्रेंड्स कि आपको लेटर वो लिखना कैसे है, किस किस तरह से, एक एग्जाम्पल से आप उस चीज को समझोगे। जैसे मैं बोलूं फ्रेंड्स, जैसे मैं बोलूं कि आपको यह बताना है कि अपने पिताजी के पास एक पत्र लिखें जिसमें नए वर्ग में जाने के कारण किताबों के लिए पैसों की मांग हो, ये चीज आपको लिखनी है। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, जहां से आप पत्र लिख रहे हो उसको मेंशन करोगे। जैसे मैं पत्र अभी जो लिख रहा हूं, विद्यालय भवन अशोक राजपथ पटना से लिख रहा हूं, मैंने बस एक एग्जाम्पल लिया, एक्चुअली यहां से नहीं लिख रहा हूं या लिख रहा हूं उसका कोई भी मतलब नहीं है, बस मैंने बताने के लिए कि विद्यालय भवन अशोक राजपथ पटना से मैंने पत्र लिख रहा है। दिनांक क्या है, दूसरी चीज़ यही मेंशन करनी कि दिनांक कितना है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को मैंने लिखा है। उसके बाद आदरणीय पिताजी, क्योंकि ठीक है, आदरणीय पिताजी चरण स्पर्श या फिर क्या सादर प्रणाम, दोनों में से कोई भी चीज आप मेंशन कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद मैंने क्या बोला था, कुशल मंगल। कुशल मंगल मतलब क्या कि आप कुशल हो और अपने जो भी जिसके पास आप पत्र लिख रहे हो वो कुशल है कि नहीं, ये चीजें उसमें मेंशन होगी। फर्स्ट अनुच्छेद वही हुआ। तो मैंने क्या लिखा कि मैं यहाँ कुशल से हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी सपरिवार घर में कुशल से होंगे। ये फर्स्ट अनुच्छेद आपका हुआ फ्रेंड्स। सेकेंड अनुच्छेद में कि पत्र लिखने का खास कारण यह है कि मैंने अपने विद्यालय के वार्षिक परीक्षा में अपने वर्ग में द्वितीय स्थान प्राप्त किया है और प्राचार्य महोदय ने मुझे सम्मानित भी किया है। अब अगले सप्ताह से ही मेरी अगले वर्ग की पढ़ाई आरंभ होने वाली है और मुझे इसके लिए किताबें भी लेनी है। मतलब समझो, फर्स्ट अनुच्छेद में आप जो भी लिख रहे थे कुशल मंगल, दूसरा अनुच्छेद कहाँ तक आपका है फ्रेंड्स कि पत्र लिखने का खास कारण यह है कि मैंने अपने विद्यालय के वार्षिक परीक्षा में अपने वर्ग में द्वितीय स्थान प्राप्त किया है और प्राचार्य महोदय ने मुझे सम्मानित किया है। यह आपका सेकंड हो गया। अब अगले सप्ताह से ही मेरी अगले वर्ग की पढ़ाई आरंभ होने वाली है, क्योंकि देखो फ्रेंड्स, आप पास हो गए हो, सेकंड डिवीजन लाए हो पूरे स्कूल में, तो पक्का है कि आपको आगे की पढ़ाई जारी रखनी है, और आगे की पढ़ाई जारी रखनी है तो उसके लिए आपको किताबों की जरूरत पड़ेगी, किताबों की जरूरत पड़ेगी तो उसके लिए आपको पैसे चाहिए, तो पैसे आप अभी कमाते हैं, कमाते हो नहीं, तो आप कहाँ से मांगोगे? पापा के पास। तो पापा को आप एक पत्र लिख रहे हो जिसमें आप पैसे की मांग कर रहे हो, तो मैंने वही लिखा है कि अब अगले सप्ताह से ही मेरी अगले वर्ग की पढ़ाई आरंभ होने वाली है और मुझे इसके लिए क्या लेना है, किताबें भी लेनी है। अतः अब तीसरा अनुच्छेद में आ जाओ, अतः आप डाकिया के द्वारा चार हजार रुपये जल्द ही भिजवा दें ताकि मैं अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से जारी रख सकूं और आपका सपना पूरा कर सकूं। हर किसी का सपना होता है कि अपने पेरेंट्स के लिए कुछ अच्छा कर गुजरने का, उसमें आपके गुरु लोग साथ होते हैं, सब लोग साथ होते हैं। तो आप भी यही कह रहे हो कि अतः आप डाकिया के द्वारा चार हजार रुपये जल्दी भिजवा दें ताकि मैं अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से जारी रख सकूं और आपका सपना पूरा कर सकूं। अब लास्ट में आते हैं, जब आप क्या कर रहे हो, लास्ट वाला जैसे समाप्ति जब आप कर रहे हो तो क्या लिखोगे, मेरे तरफ से घर के सभी बड़ों को सादर प्रणाम तथा छोटों को, छोटों को शुभ आशीष, आपका प्यारा बेटा रमन। जहां पे आप रमन ना लिख के कोई भी नाम आप मेंशन कर सकते हो जो आप हो, ठीक है। उसके बाद पता, पता मतलब क्या फ्रेंड्स, देखो पता में क्या, आप पता में पहले स्थान दे दोगे कि जहां पे आप लेटर पहुंचाना चाह रहे हो, जहां पे आप लेटर पहुंचाना चाह रहे हो वो स्थान मेंशन करोगे, फिर मोबाइल नंबर मेंशन करोगे, ठीक है, फिर पिन नंबर मेंशन करोगे, ये सारी चीज़ें। बट एक्चुअल में तो आप नहीं लिख रहे हो ना लेटर, तो कुछ भी आप लिख के आ सकते हो CBSE के टर्म टू एग्जाम में जब आप लिखोगे तब। ये सारी चीज़ें आपको इतना करनी है जब आप एक लेटर लिखोगे तब, ठीक है। देखो देखो तो यहाँ से आपको शुरुआत करना है, सबसे पहले मेंशन करना है कि जहाँ से आप लिख रहे हो, उसके बाद ये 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 यहाँ फर्स्ट अनुच्छेद फिर आता है, फिर सेकंड अनुच्छेद, फिर थर्ड अनुच्छेद, उसके बाद लास्ट में आप जो भी कह रहे हो अपने उन जो जिनके पास भी आप लेटर लिख रहे हो उनको आप कैसे मेंशन करोगे, बड़ों को सादर प्रणाम बोलोगे, छोटों को आशीर्वाद बोलोगे, ये सारी चीज़ें। फिर लास्ट में इस साइड आपका आपका प्यारा बेटा या आपका प्यारा पुत्र रमन जो भी है आपका नाम वो लिखोगे, इधर आप अपना एड्रेस दोगे। तो ये सारी बातें मैंने एक एग्जाम्पल के थ्रू बताई है कि आपको पत्र आखिर में लिखना कैसे है, वो आप अब लिख दोगे, ये इस बात की गारंटी मैं देता हूं। बस इसको एक बार और देख लेना, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं ना, अभी ये चीज़ें लिखने के बाद मैं कुछ क्वेश्चन दे दूंगा पीडीएफ में, उसको आप बना लेना, ठीक है। उसके बाद आज मैं एक नए चैप्टर में आपको लेके जा रहा हूं फ्रेंड्स, ठीक है। वो नया, जैसे इस लेटर से रिलेटेड तो आप, मैंने सारा टॉपिक्स लेटर का कवर कर लिया है, सारा टॉपिक्स औपचारिक अनौपचारिक जो भी आपका दिक्कत था सारा खत्म। पत्र लेखन आपका पांच नंबर अब कोई नहीं काटने वाला है, ये मेरा गारंटी है, सूरज सर का गारंटी है ये, ठीक है। उसके बाद आगे मैं बढ़ूं तो देखो फ्रेंड्स, मैं आज विज्ञापन लेखन से रिलेटेड कुछ बताना चाहता हूं। विज्ञापन पहले होता है क्या फ्रेंड्स, विज्ञापन के बारे में बोलूं तो इसके बारे में कुछ बातें हैं। जैसे इसको मैं तोड़ूं तो ये दो तरीके से टूटता है, वी और ज्ञापन। वी मतलब होता है फ्रेंड्स आकर्षक, वी मतलब क्या होता है फ्रेंड्स आकर्षक, और ज्ञापन मतलब ज्ञान देने वाला। क्या होता है? आकर्षक, ज्ञान देने वाला। समझो इस बात को, विज्ञापन मतलब क्या, वी मतलब आकर्षक और ज्ञापन मतलब ज्ञान देने वाला, मतलब विशेष ज्ञान देने वाला, आकर्षक ज्ञान देने वाला, आकर्षक या विशेष कुछ भी बोल सकते हो ना इसको, आकर्षक या विशेष। तो समझो, आकर्षक या विशेष ज्ञान देने वाला क्या कहलाता है, विज्ञापन कहलाएगा। अब विज्ञापन के कुछ फंडे होते हैं, ऐसे जैसे देखो मैं अभी veduauraa के पास आपको जा रहा हूं, तो veduauraa का मैं क्या कर रहा हूं फ्रेंड्स, एक विज्ञापन की तरह ही आपके सामने पेश हो रहा हूं, क्योंकि ये मेरा जरिया है आपके पास अच्छे कंटेंट्स पहुंचाने का। तो ये भी एक विज्ञापन ही है ना। तो समझो विज्ञापन होता क्या है कि आप किसी के भी बारे में, किसी भी एडवाइट, किसी भी कंपनी के बारे में, किसी भी चीज के बारे में जो आपके लिए जरूरी है, जो आपको चाहिए, उसके लिए भी क्या दिया जाता है, एक advertisement, विज्ञापन दिया जाता है। तो उसी तरह से विज्ञापन क्या है, किसी सूचना या अपील का विशेष प्रस्तुति होता है फ्रेंड्स, एक आकर्षक प्रस्तुति होता है जो आपके पास दिखाया जाता है, ठीक है। तो देखो ऐसे देखो विज्ञापन का उद्देश्य क्या क्या होता है फ्रेंड्स। सबसे पहला उद्देश्य क्या होता है, देखो क्योंकि विज्ञापन मैं पढ़ा रहा हूं तो विज्ञापन से रिलेटेड आपको कुछ कुछ बातें जाननी है, तभी तो आप लिख पाओगे ना। तो देखो विज्ञापन का उद्देश्य में सबसे पहले मैं बात करूं तो उपभोक्ताओं को प्रभावित करना, ठीक है, उपभोक्ताओं को प्रभावित करना पहला उद्देश्य होता है। उसके बाद उत्पाद के प्रति जो भी आप चीज मार्केट में पहुंचा रहे हो, जो भी चीजें आप मार्केट को दे रहे हो, उसके प्रति आकर्षण एवं रुचि होना जरूरी है। तीसरी चीज, नए उत्पाद को लोगों तक पहुंचाना जरूरी होता है कि कैसे लोगों तक पहुंचेगी। जैसे मैं अभी अपनी वीडियोस की ही बात करूं तो आप तक पहुंचाने का मेरा भरपूर प्रयास है फ्रेंड, क्योंकि पहले जानना ये जरूरी है कि आपकी हिंदी की क्लासेज इतनी अच्छे से आप आपके लिए की जा रही है। जब तक आपको ये जानकारी नहीं होगी फ्रेंड्स तो कैसे आप मेरे वीडियोज पहुंचेगा आपके पास या कैसे देखोगे। इसके लिए क्या होता है कि सबसे पहले आपको नए उत्पाद जो भी आप कर रहे हो आप लोगों तक पहुंचाना जरूरी होता है। फिर अगली चीज की बात करूं कि उत्पादक को लाभ होगा इस चीज का, इस बात की क्या गारंटी है वो तो आप खुद देखोगे। खरीदने के लिए प्रेरित करना, व्यापारियों को आकर्षित करना कि जो भी बिजनेस है जिसमें मैंने इन्वेस्ट किया है क्या वो लोगों को पसंद आ रहा है या नहीं, व्यापारी लोग उसको खरीद रहे या नहीं खरीद रहे, इस बात की भी जानकारी। उसके बाद अच्छे संबंध होना चाहिए, जो भी उपभोक्ता है और जो भी विक्रेता है उसके बीच में संबंध अच्छे होना चाहिए, ठीक है। पैसे की लेन देन कभी भी ये बीच नहीं आना चाहिए, हमेशा एक फ्लो बना के चलना चाहिए। उत्पादन की क्षमता बढ़ानी चाहिए, क्योंकि देखो मार्केट में जैसे जैसे मेरा क्या होगा इन्वेस्ट बढ़ेगा, वैसे वैसे क्या होगा मेरा उत्पाद भी तो बढ़ेगा ना, उत्पाद भी बढ़ेगा। तो ये चीजें क्षमता बढ़ाना कैसे है वो चीजें आप ध्यान दोगे। उसके बाद मैं बोलूं आगे कि विज्ञापन का माध्यम क्या क्या हो सकता है फ्रेंड्स, कि आप जब विज्ञापन दे रहे हो तो वो कैसे दोगे, उसका माध्यम क्या क्या होगा। सबसे पहला माध्यम है फ्रेंड्स परिवहन माध्यम, ट्रैप क्या बोल सकते हैं इसको, व्हीकल्स के द्वारा। व्हीकल्स के द्वारा बोलने से मतलब क्या है कि आप मेट्रो के द्वारा, रेल के द्वारा, बस के द्वारा या कोई भी व्हीकल्स, कोई भी व्हीकल्स के द्वारा आप विज्ञापन दे सकते हो। जैसे गाड़ी में देखते हो ना आजकल, जैसे एक गाड़ी होता है उसमें मेंशन कर दिया जाता है कि साफ स्वच्छ हो पटना, ऐसा कुछ किसी भी शहर के बारे में ऐसा कुछ मेंशन कर दिया जाता है परिवहन में। बाइक चलाएं तो बाइक में हेलमेट ज़रूर पहने, ऐसा कुछ मेंशन कर दिया जाता है परिवहन में। तो ये सारी चीज़ें आपको परिवहन माध्यम से भी क्या होता है, advertisement होता है, विज्ञापन होता है। दूसरा आपका लिखित माध्यम होता है फ्रेंड्स, लिख कर दिखा दिया जाता है। देखते हो यदि आप यदि हो मार्केट से हो तो देखते हो पॉल में क्या हो जाता है, चिपका दिया जाता है बहुत सारे पोस्टर्स वगैरह, वो भी तो आपका विज्ञापन ही है ना। कोई भी कंपनी या कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट या कोई भी स्टोर विज्ञापन देगा अपना। तीसरी चीज चलचित्र, चलचित्र मतलब सिनेमैटोग्राफी के द्वारा, मतलब क्या है कि उसमें आपका टीवी के द्वारा विज्ञापन होता है, बहुत सारे ऐड, जैसे आप कोई भी मूवीज देख रहे हो या कुछ भी देख रहे हो, यदि आप मेरे वीडियोज भी देख रहे हो तो उसमें ऐड आता है, advertisement आता है ना फ्रेंड्स, ठीक है। तो वो चीज़ें टीवी पे द्वारा, मोबाइल के द्वारा, इंटरनेट के द्वारा, ये सारी चीज़ें। फिर यदि श्रव्य माध्यम, श्रव्य माध्यम मतलब होता है फ्रेंड्स श्रव्य मतलब होता है सुनकर। जैसे आप एफएम से जुड़े हुए हो, पटना एफएम, रेडी, रेड मिर्ची, बहुत सारे एफएम हैं रेडियो के द्वारा। ये सारे ऐसे सोर्स है जिसके द्वारा क्या होता है, विज्ञापन बढ़ाया जाता है फ्रेंड्स। उसके बाद मैं आगे बढ़ूं विज्ञापन के प्रकार में। विज्ञापन के प्रकार में बहुत सारे प्रकार होते हैं फ्रेंड्स। सूचना पद होता है, किसी चीज का सूचना देना है, ठीक है। मान लो कि स्कूल में नई क्लासेज स्टार्ट हो गई, उसकी सूचना देना है तो उसके लिए। आकर्षण पैदा करने वाले, एक मान लो कि कोई हम मेरे, मतलब क्या है कि कोई फंक्शन रखा गया, उसके लिए आकर्षण करने के, आकर्षण में ये चीज़ हो रहा है, वो चीज़ हो रहा है, ये सारी चीज़ें बतलाने के लिए एक विज्ञापन देना है। या फिर संस्थानिक कोई भी संस्था हो, जैसे हॉस्पिटल नया खुला है, जैसे स्कूल नया खुला है, ये सारी चीज़ें यदि मेंशन करनी हो तब संस्थानिक। फिर आपका उद्योग संबंधी कोई नया उद्योग मैंने स्टार्ट किया है फ्रेंड्स, कपड़ा से रिलेटेड, या फिर कोई भी नया उद्योग जो मैंने स्टार्ट किया है उसके लिए आप विज्ञापन दे सकते हो। वित्तीय संबंधी, पैसे से लेन देन से रिलेटेड, मान लो कि आपने कोई चीज़ में इन्वेस्ट किया है, बहुत सारा ऐप है, आज एल आई सी है, ये है, वो है, बहुत सारा एल आई सी है, ऑक्टा एफ एक्स है, बहुत सारा फंडिंग ऐप्स है, ठीक है, तो वो भी आप वित्तीय संबंधी। वर्गीकृत विज्ञापन, वर्गीकृत मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, किसी खास सेक्टर से रिलेटेड विज्ञापन। मतलब क्या है, किसी खास सेक्टर से कि मुझे टीचर की जरूरत है, मुझे टीचर की जरूरत है, ठीक है, तो शिक्षक के लिए आप विज्ञापन दोगे कि अब मुझे फिजिक्स के टीचर की ज़रूरत है, मुझे हिंदी के टीचर की ज़रूरत है, इसके लिए आप क्या दे रहे हो कि विज्ञापन दे रहे हो। फिर आपका नौकरी संबंधी, मुझे इस सेक्टर में लड़के की ज़रूरत है, लड़कियों की ज़रूरत है, इतना फी मिलेगा, इतना चार्ज होगा, ये सारी चीज़ें मेंशन करने के लिए नौकरी से संबंधी क्या होगा लेटर, ये इतना चीज़ आपको जानना है विज्ञापन में फ्रेंड्स। तो ये सारी चीज़ें आपके विज्ञापन में क्लियर हो गई, बस इतना ही चीज़ जानना। इससे रिलेटेड मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ फ्रेंड्स, फिर क्वेश्चन दूंगा, वो क्वेश्चन आप खुद करोगे। ये तो आपको पता है कि यदि नहीं जानते हो तो फिर तो मेरा खुद का आंसर रहेगा ही रहेगा फ्रेंड्स। तो देखो नेक्स्ट टॉपिक की मैं बात करूँ तो एक लिखने का मुख्य बिंदु जो होता है फ्रेंड्स, कैसे आप किसी विज्ञापन को लिखोगे, किस तरह से आप विज्ञापन को अट्रैक्टिव बना सकते हो फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आप जो भी विज्ञापन लिख रहे हो उसके लिए आप एक बॉक्स बना देना, बॉक्स, क्योंकि जितना भी विज्ञापन होता है फ्रेंड्स वो तो बॉक्स में ही होता है, ताकि दिखने में लगे कि नहीं ये विज्ञापन जो है अट्रैक्टिव टाइप का है। तो देखो एक बॉक्स बनाकर मध्य में क्या करना है, वस्तु का नाम लिख देना है कि जिस जिस टॉपिक पे भी, जिस चीज के बारे में भी आप विज्ञापन दे रहे हो ना, उसका नाम यहां मेंशन करोगे। दूसरी चीज, सेल धमाका जो भी है, मान लीजिए कि कोई चीज का सेल लगा है, कोई त्योहार आया उसमें सेल लगा है, उसके लिए उसके बारे में बताओगे। कोई खुशखबरी है, ठीक है, उसका विज्ञापन, या जो भी शब्द जो आकर्षित करे ऐसा विज्ञापन में मेंशन करोगे। तीसरी चीज, गुणों का उल्लेख, जो भी आप विज्ञापन दे रहे हो, जिस कंपनी का भी विज्ञापन है, जिस चीज का भी विज्ञापन है, उसका आप गुण तो मेंशन करोगे ना कि आखिर गुण क्या है। लेकिन गुण ऐसा नहीं कि गुण मेंशन करने के चक्कर में आप उसको साठ सत्तर वर्ड्स पहुंचा दोगे, नहीं, छोटा बट एक्यूरेट, ओके, ये चीज़ है, क्योंकि आपको लिखना कितने है, 40 टू 50 वर्ड्स में ही लिखना है, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका 2.5 मार्क्स का रहने वाला है। उसके बाद मध्य में या दाईं ओर बड़ा सा चित्र दे देना जिस भी टॉपिक पे आप लिख रहे हो। मान लो कि आप किसी कोरोना से रिलेटेड आप विज्ञापन देना चाहते हो कि कोरोना से बचाव के तरीके क्या-क्या हो सकते हैं, इसका विज्ञापन देना है, तो कोरोना से बचाव से अब कोरोना का एक ऐसा फिगर बना देना अट्रैक्टिव टाइप का, ताकि लोगों को देखने में थोड़ा अच्छा लगे। ये सारी चीज़ें भी मेंशन करना, एक बड़ा सा चित्र बना देना बगल में दाईं ओर या बीच में। जो भी डिटेल उस विज्ञापन का हो उसे साफ-साफ लिखें। साफ-साफ बोलने से क्या कि जो भी आप विज्ञापन दे रहे हो उसको लिखना कैसे, ऐसा नहीं कि किसी भी तरह से लटपट लिख दिया कोई कुछ नहीं होगा, नहीं। जो भी डिटेल उस विज्ञापन का हो उसे क्या करना है, साफ साफ सुंदर सुंदर लिखना है। उसके बाद फ्रेंड्स एक तुकबंदी जो आकर्षित हो, लास्ट में क्या करना है ना फ्रेंड्स, कुछ ऐसा शायरी टाइप का कुछ ऐसा वर्ड्स लिख देना है ताकि पढ़ने के बाद लोगों को, लोगों को थोड़ा स्माइल आ जाए चेहरे पे, ठीक है, ये चीज। और उसके बाद अपना फोन नंबर दोगे, कुछ और बातें, फोन नंबर दोगे, अपना डिटेल दोगे, एड्रेस दोगे लास्ट में, ये चीजें। इतना चीज आपको मेंशन करना होता है यदि आप किसी ऐड को दे रहे हो, किसी विज्ञापन को आप लिख रहे हो तब। मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको दिखाता हूं फ्रेंड्स। वो एग्जाम्पल आपके सामने ये है कि मान लो कि आप एक बैग बनाने की कंपनी का विज्ञापन कर रहे हो, एक बैग बनाने की कंपनी का विज्ञापन दे रहे हो, उसके लिए आपको क्या करना है, एक advertisement लिखना है। तो सबसे पहले आप मान लो सफारी बैग का विज्ञापन दे रहे हो, तो एक बड़े से वर्ड में आप क्या लिखोगे, सफारी बैग लिखोगे, ठीक है। और देखो ये चीज देखना, वैसे ही मतलब लिखना है फ्रेंड्स ज्यादा, क्योंकि आप लिखोगे कॉपी पे ना, मैं ये नहीं कि आपको बोलना आपके पास ना तो कलर रहेगा, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट बॉक्स लेके जाना नहीं है हिंदी के सब्जेक्ट में, बहुत सारे स्टूडेंट के छूट जाएंगे। तो आपको करना क्या है, सिंपल वर्ड्स में लिखना है और बढ़िया लिख के आना है, ताकि ढाई मार्क्स आपको फुल में फुल मिल जाए, ठीक है। देखो सफारी बैग का आपको विज्ञापन देना है, तो आप सफारी बैग के बारे में क्या लिखोगे सबसे पहले कि सफारी बैग क्यों चाहिए लोगों को, क्यों मार्केट में इसका इतना डिमांड है। तो आपकी यात्रा को सुरक्षित बनाने की पहली पसंद मजबूती ऐसी, मजबूती ऐसी जो दिल को भा जाए। ये सफारी बैग के बारे में मैंने क्या बताया, छोटा सा विज्ञापन, ये अट्रैक्टिव बनाने के लिए कि क्यों लोगों को सफारी बैग की जरूरत है, क्या है इसमें जो औरों से अलग है, ये चीज दिखाने के लिए आपकी यात्रा को सुरक्षित, जैसे आप जो बैग लेके जा रहे हो वो काफी ज्यादा मजबूत है, और यदि ताला वगैरह लगाने का भी सिस्टम है उसमें, लॉकर है उसमें, पिन कोड लगा सकते हो आप। तो ये सारी चीजें मतलब क्या है कि यात्रा को सुरक्षित बनाने का पहला पसंद और मजबूती ऐसा जो दिल को भा जाए, ठीक है, मजबूत भी बहुत ज्यादा सफारी बैग में। तो चलो इसके बारे में विशेषताएं, यहाँ पे विशेषताएं लिखोगे। उसके बाद नीचे अधिक समय तक चलने वाला, अधिक समय तक चलने वाला। सबसे पहले यदि सफारी बैग की बात आती है फ्रेंड्स तो टिकाऊ भी होता है, लंबा चलता भी है। उसके बाद दो साल की वारंटी के साथ, मतलब कि जो बैग आप ले रहे हो सफारी का, उसमें दो साल की आपको वारंटी दी जाती है। ट्रॉली वगैरह का सफारी लेते तो पांच साल की वारंटी दी जाती है फ्रेंड्स, मतलब कुछ होता ही नहीं यार, लंबा चलता है वो, ठीक है, दो साल की वारंटी के साथ। उसके बाद सबसे ज्यादा बिकने वाली ये सफारी बैग है, ये भी होता है मेंशन करोगे कि सबसे ज्यादा बिकता है, इसलिए मार्केट में इसका डिमांड क्यों इतना बिक रहा है वो, क्योंकि ये चीज बढ़िया दे रहा है, प्रोडक्शन इसका बढ़िया है, इसका क्वालिटी बढ़िया है, तब तो दे रहा है ना आप, ठीक है। तीसरी चीज, ग्राहकों की पहली पसंद, मतलब कि जब भी बैग का नाम आएगा तो सबसे पहले किसका नाम लेगा, सफारी का लेगा। आज बड़े बड़े ब्रांड वैल्यू में आता है ये सफारी बैग, बड़े बड़े क्रिकेटर्स या एक्टर्स लोग इसका प्रचार करते हैं, ऐड देते हैं, ठीक है। ग्राहकों की पहली पसंद, ठीक है। उसके बाद दाम ऐसा कि हर किसी को भा जाए, मतलब कि सिंपल, कम दाम में बढ़िया चीज, सस्ता और टिकाऊ का वादा, मतलब कि जो भी दाम होगा वो हर कोई इसको अफोर्ड कर सकता है, इस वजह से भी ये बढ़िया है। तो देखो, और मैंने क्या बताया कि एक चित्र भी आपको दिखाना है फ्रेंड्स, तो चित्र यहाँ पे आप जिस भी कंपनी का प्रचार कर रहे हो, जिस भी चीज का प्रचार कर रहे हो, उसका तो मेंशन करोगे ना यहाँ पे, ठीक है। तो चलो लास्ट में क्या करना है आपको फ्रेंड्स, लास्ट में कुछ अट्रैक्टिव तो डालना है, ये तो मैंने भी बोला था। तो विशेष छूट सीमित समय तक, मतलब कि अभी क्या है कि आपको छूट दिया जा रहा है, मान लो किसी फेस्टिवल्स के नाम पे इस सफारी बैग पे आपको छूट दिया जा रहा है, जो आपको स्टोर पे जाने के बाद पता चलेगा, ठीक है। उसके बाद नंबर देना है आपको, लास्ट में लिख देना है यहाँ पे। लास्ट में क्या करना है, लास्ट में आपको लिख देना है संपर्क करें, जो भी मोबाइल नंबर है उस सफारी बैग का, उस कंपनी का मोबाइल नंबर होगा one two three four five six, ये मैंने बस आपको दिखाने के लिए लिखा है फ्रेंड्स, बट जो भी नंबर होगा वो यहाँ मेंशन करना है। तो ये advertisement का तरीका हुआ। आपको देखो सिंपल वर्ड्स में लिख के आना है फ्रेंड्स ना, आपको जैसे देखोगे कि आप कलर करते हो, तरह तरह का वर्ड्स यूज करते हो, वो भी कर सकते हो, बट आपको क्या चाहिए, टाइम लिमिटेशंस भी चाहिए, आपको एक्यूरेसी भी चाहिए, स्पीड भी चाहिए, सब कुछ मेंटेन करके चलना है। इसलिए सिंपल वर्ड्स में और बढ़िया तरीके से लिख के आओगे ताकि पढ़ने वाले को लगे कि चलो जो भी लिखा है ना वो अट्रैक्टिव लिखा है, ज्यादा खचपच घौच पौच नहीं किया है, ठीक है। बस ये चीजें आपको ध्यान देनी होती है जब आप advertisement को लिख रहे होते हो तब। देखो मैंने इतना चीज मेंशन किया है फ्रेंड्स, ठीक है। देखो तो मैं क्या करता हूं ना फ्रेंड्स, आपको कुछ क्वेश्चन देता हूं, उस क्वेश्चन को आप करोगे, बिल्कुल करोगे, मुझे विश्वास है कि करोगे, क्योंकि आपने विज्ञापन लिखने का तरीका सीख लिया है। तो अब क्वेश्चन देना तो मेरा बनता है, और हो सकता है कि जो क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं वो आपके एग्जाम में दिख जाए, क्या पता, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलो मैं क्वेश्चंस पे आता हूं। सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो देखो ये है, <coughs> आपके मोहल्ले में एक संगीत संध्या का आयोजन होने जा रहा है, ठीक है, आपका जो भी आप जहां रह रहे हो वहां संगीत संध्या का आयोजन होने जा रहा है, तो इसके आधिकारिक प्रचार के लिए आपको एक विज्ञापन देना है, तो आप कैसे दोगे? दे सकते हो? बिल्कुल दे सकते हो, बस ज्यादा डरना नहीं है यार, बिल्कुल बिंदास, मेरी तरह बिंदास रहना है, ठीक है। देखो तो एक आपके मोहल्ले में एक संगीत संध्या का आयोजन हो रहा है, इसके आधिकारिक प्रचार के लिए एक विज्ञापन देना है। दूसरा, भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए कोरोना कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव पर 25 से 50 शब्दों में विज्ञापन तैयार करना है, सब कुछ। तीसरा, आपका विद्यालय का वार्षिक खेल दिवस है जिसमें पुराने विद्यार्थी और अभिभावक आमंत्रित हैं, समय और स्थान की सूचना देते हुए एक, एक विज्ञापन देना है। आपने एक इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान खोली है, ठीक है, उसके लिए एक विज्ञापन 25 से 50 शब्दों में आपको देने हैं। अगला है, आपके मोहल्ले के पार्क में रोज योग की कक्षाएं चलेगी, योग का महत्व बताते हुए लोगों को इसके लिए प्रेरित करने हेतु 25 से 50 शब्दों में एक विज्ञापन तैयार करना है। फिर अगला है, पर्यावरण विभाग की ओर से जल संरक्षण का आग्रह करते हुए एक विज्ञापन लगभग 25 से 50 शब्दों में तैयार करना है। तो देखो एक चीज कंक्लूजन निकला ना फ्रेंड्स, कि जो भी आपको advertisement देनी है वो आपका 25 से 50 वर्ड्स के बीच में ही रहना चाहिए फ्रेंड्स। ज्यादा हौच पोच नहीं, ज्यादा वर्ड्स ऐड नहीं करना चाहिए ताकि वो पढ़ने में और अजीब लगे। कोई भी सिंपल सा वर्ड्स लिख देना है और अट्रैक्टिव होना चाहिए सबसे पहली बात, और फोटो एक बना देना, ठीक है, सिंपल में। तो इतनी बातें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपका होमवर्क है आज का, ठीक है, ये आप करोगे, अच्छे से करोगे। और एक बात और कि ये चीजें आप बना लो, दो तीन तो बनाओगे ही सब, ऐसे तो मैं कोशिश करूंगा कि आप सब बनाओ। इसको बनाने के बाद यदि कोई दिक्कत आ रही है आपको किसी को भी लिखने में कि सर इसमें वर्ड्स नहीं मिल रहा है कि क्या मैं वर्ड्स ऐड करूं इसमें, ये सारी चीज़ें दिक्कत आ रही है, तो मैं क्या करूंगा अगले क्लास में जो जो मुझे लगेगा कि इसको बताना है जो एग्जाम के, जैसे देखो मैं बताता हूं, ये आपका जो कोरोना से रिलेटेड बचाव है वो आपका इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। फिर आपका आपके मोहल्ले में क्या चल रहा है, योग का क्लास चल रहा है, उसके लिए आपको 21 जून को, मान लो 21 जून आने वाला है, उसके लिए योग कक्षाएं चलेगी, आपको एक विज्ञापन तैयार करना है, ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। फिर आपका इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है कि आपके स्कूल में खेल दिवस मनाया जा रहा है, ठीक है, तो उसका विज्ञापन देना है। तो ये तीन आप अभी फिलहाल आपका होमवर्क है वो आप करोगे, और बाकी मैं क्या करूंगा पीडीएफ में आपको सारे का आंसर मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज की क्लासेस मैं यहीं पे ड्रॉप करता हूं, ठीक है। बिल्कुल एनर्जेटिक रहना फ्रेंड्स, एग्जाम में आपके विद इन वन मंथ बचे हुए हैं, इस वन मंथ में खुद को इतना ज्यादा मतलब दबा देना है ना खुद को, ऐसा कर देना है ना कि ताकि एग्जाम में मुझे जो भी क्वेश्चंस मिलेंगे हिंदी से रिलेटेड या एसएसटी से रिलेटेड, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, ऐसा खुद में स्पिरिट बना लेना है। और उसके लिए आपका साथ देने वाला आपका भाई आपके साथ है, ठीक है, आपका फ्रेंड आपके साथ है। मैं आज विदा लेता हूं, अगले क्लास में फिर से मिलेंगे एक नए फ्लो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।